करहल सीट पर S.P. सिंग बगेल के पक्ष में सभा करने आए मुक्ष मंतरी हो गया दितनात ने यादो परिवार पर निशाना साधा मेरे साथ S.P. सिंग बगेल साब है इसलिए मुखमंती का टारगेट यहां के गुंडे थे और यादो परवार जिनके सनक्षल में गुंडे यहां पलपते और पुस्पित होते हैं इसलिए मुक्मंग्ती यहां की नब्ज जानते हैं कि यौद 》परवार के द्वारा ही यहां पर उनके सनक्षल में जो गूंडे पलते हैं उसी से जमीनों पर कब्जे, प्लोट पर कब्जे, लड़कियों का अपरहन होता है खेतों पर कबजे चक्रोनों पर कबजा होता है अपरहन होते हैं फुरौतियां ली जाती हैं तो उन्होंने यहां की नव्ज जान रखी है कि अपरादी किनके द्वारा पनपते हैं उन्हीं पराज टार्गेट किया और गुंडों को सीधे-सीधे चुनोती दिया हूँ शिवपाल जी को भी आप लोग ने बता दिया कि उनको बेचारा बना दिया नहीं उन्होंने क्या गलत कहा है कल जिसको कुर्शी ना मिली हो हत्ता मिला हो उससे बड़ी बात मैं कहता हूँ जो मुखमती जी नी कहके गया है शिवपाल को एक भी सीट नहीं मिली आप कहेंगे ज जस्वपाल जी को लड़ा के उनने साइकल चिन्ने दिला करके एक सीट अपनी बचाली एंटी डिफेक्शन लागू होगा अगर वो भागेंगे तो शिवपाल अखेले पिछले पांच साल में देश के उन राजनितियों में जिनने कुछ नहीं मिला चले आखिर सवाल यह आ जंजर सामने आने लगें रोते रोते लोग चिलाने लगें यह दुश्यंत की बात हमें यहां होती है और यहीं वो जो है ना कि यह लोग कह रहे हैं कि सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी कोशिच है यह सूरत बदलनी चाहिए वो हो रहा है और वो है ना कि है बन्याद हिरनी चाहिए तो सेफही बन्याद है मैं पढ़ देता हूं कि हो गई है फीर पर्वसी पेगल्नी चाहिए इस हमाले से कोई गंगा निकलनी चाहिए आज यह दिवार आज पढ़दों की तरह रहने लगी съर्त लेकिन ठीक ही बन्याद हिरनी चाहिए और हर सड़क पर हर गली में हर नगर हर गाउं में हाथ लहराते हुए हर लास चलनी चाहिए और मैं अपने लिए कहता हूं कि सर्फ भंगामा ख़ड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी कोशिच है यह सूरत बदलनी चाहिए और मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही हो हो कहीं भी आग पर आग जलनी चाहिए यह कहना है S.P. सिंग बगहेल का जो करहल सीट से बीजेपी के प्रत्याशी है और उनके पक्ष में योग्याद इतनात सवा करने आए देखना होगा कि क्या समाजवादी पार्टी के इस गड़ में बीजेपी से इंदमारी कर पाती है या S.P. सिंग बगहेल सिर्फ एक चर्चा का विशा बन कर रह जाते है क्यामरापसन प्रेप सिंग के साथ रनवी नेवी पी निउस करहल मैंपुर